दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Sanatan Dharma पे। जब जब धरती पर धर्म घटता है, तब तब भगवान श्री हरि विष्णु ने इस धरती पर मनुष्य स्वरूप में जन्म लिए हैं और पापियों का संहार करके संसार में धर्म की स्थापना की है। द्वापर युग में मथुरा के राजा उग्रसेन और उनकी रानी पद्मावती के घर पुत्र का जन्म हुआ, जिसका नाम कंस था। उसकी देवकी नाम की बहन थी। जैसे जैसे कंस बड़ा हुआ, उसकी असुरी प्रवृत्ति बढ़ता गया और एक दिन उसने अपने पिता उग्रसेन को बंदी बना के खुद को राजा घोषित कर दिया। कंस की बहन देवकी की शादी वासुदेव से हुई, जो यादव समाज के ही एक मुखिया थे। शादी के बाद कंस अपनी बहन को रथ में बिठाकर विदा करने जा रहा था। तभी आकाशवाणी हुई, हे कंस, अपनी जिस बहन को तू इतने प्रेम से विदा कर रहा है, उसका आठवां पुत्र तेरा काल होगा। यह सुनकर कंस आग बबूला हो उठा। उसने अपनी तलवार निकाली और देवकी का वध करने के लिए झपटा। वासुदेव ने तुरंत उसे रोका और प्रार्थना करने लगे, देवकी तुम्हारी बहन है, तुम उसकी जान कैसे ले सकते हो? कृपा करके उसकी जिंदगी बख्श दो। कंस बोला, लेकिन देवकी का आठवां पुत्र मेरा अंत कर देगा और मैं नहीं चाहता कि ऐसा कुछ भी हो। वासुदेव ने कंस के सामने एक प्रस्ताव रखा, मैं तुमसे वादा करता हूं कि हमारा जो भी बच्चा होगा मैं उसे तुम्हारे हवाले कर दूंगा, तुम उसे मार देना। कंस ने देवकी को छोड़ तो दिया, लेकिन वह अपने जीवन और सुरक्षा को लेकर इस कदर चिंतित हो उठा कि उसने वासुदेव और देवकी को कारागार में डाल दिया ताकि उन पर कड़ी नजर रखी जा सके। वासुदेव और देवकी के यहाँ पहले बच्चे का जन्म हुआ। सुरक्षा कर्मियों ने कंस को इसकी सूचना दे दी। कंस तुरंत वहां आया। कंस को देखकर वासुदेव और देवकी रोने लगे और कहा कि तुम्हारा दुश्मन तो हमारा आठवां बच्चा है, इसे तो छोड़ दो। लेकिन कंस ने कहा कि मैं कोई कसर बाकी नहीं छोड़ना चाहता। उसने बच्चे को उठाया और पैर पकड़कर उसे जमीन में दे मारा। यह क्रम जारी रहा। जब भी बच्चे का जन्म होता, वासुदेव और देवकी कंस से उसे न मारने की गुजारिश करते, लेकिन कंस ने एक को भी नहीं छोड़ा। इस तरह छह नवजात बच्चों को मार दिया गया। देवकी और वासुदेव कंस के तौर तरीकों से बेहद कुंठित हो गए थे। पूरे राज्य में प्रजा भी उससे बेहद डरी हुई थी। धीरे धीरे दूसरे लोग भी कुंठित होने लगे और महल के अंदर ही फूट और अनबन होने लगी। जब सातवां बच्चा आया तब वासुदेव ने कुछ जुगाड़ करके उसे एक मरे हुए नवजात बालक से बदल दिया और अपने बच्चे को वहां से बाहर निकालने में सफल रहे। वे बोले, यह बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ है, बताइए हम क्या करें, क्योंकि यह पहले से ही मरा हुआ है, इसीलिए आपको इसे मारने का सौभाग्य नहीं मिलेगा। इस तरह वासुदेव और देवकी के सातवें बच्चे को यमुना पार पहुंचा दिया गया।
इस बच्चे को वासुदेव की दूसरी पत्नी रोहिणी के पास गोकुल पहुंचा दिया गया। वासुदेव और देवकी की जिस सातवीं संतान को रोहिणी के पास पहुंचाया गया था, उसका नाम बलराम रखा गया। बड़े होकर बलराम बहुत बलशाली हुए। उनके बल और वीरता की कई कहानियां मशहूर हुईं। भाद्रपद मास के अष्टमी के दिन रोहिणी नक्षत्र में देवकी ने एक पुत्र को जन्म दिया। बच्चे का जन्म होते ही भारी वर्षा होने लगा और चमत्कारिक ढंग से सारे सिपाही सो गए। वासुदेव की हाथ की जंजीर खुद ही खुल गया। वासुदेव बच्चे को लेकर यमुना पार कराने लगा। यमुना का पानी ऊपर उठने लगा। यमुना के पानी ने जब श्री कृष्ण के चरण स्पर्श किया तो यमुना शांत हो गई। वासुदेव पुत्र को यमुना पार गोकुल ले गया और अपने चचेरे भाई नंद के घर जाकर नंद और यशोदा की बेटी, जिसका कुछ ही देर पहले जन्म हुआ था, उसकी जगह रख दिया। फिर नंद की पुत्री को लेकर वापस मथुरा पहुंचा। सब सेना जाग गए। कंस भी वहां आ गया और जिस पुत्री को वासुदेव लेकर आया था उसको मारने को जैसे ही उठाया, बच्ची देवी के रूप में आ गई और कंस को चेतावनी दी कि हे अत्याचारी कंस, तेरा काल जिसे तू मारना चाहता है वो जन्म ले चुका है और तेरी मौत उसी के हाथों होगी। ये कहकर वो बच्ची अंतर ध्यान हो गई। ये बात सुनकर कंस के होश उड़ गए। चिंता के मारे उसने पुतना और बहुत से राक्षसों को बच्चे को ढूंढने सभी तरफ भेजा। राक्षसों ने भाद्रपद में जन्म लिए बहुत सारे शिशुओं की जान ले ली, लेकिन जो भी राक्षस कृष्ण को मारने जाते, कृष्ण उसका ही वध कर देता। समय बीतता गया, कृष्ण भी लीलाएं दिखाते गए। अब कंस को ये संदेह हुआ कि हो ना हो कृष्ण ही वासुदेव और देवकी का आठवां पुत्र है। कंस ने कृष्ण को लेने अक्रूर को गोकुल भेजा, जो कि कृष्ण के काका यानी कि वासुदेव के भाई थे। वैसे तो अक्रूर कंस का आदमी था, लेकिन गुप्त रूप से कंस के विरोधी थे। जब अक्रूर गोकुल आए तो उन्होंने नंद और यशोदा को कृष्ण के असली माता-पिता के बारे में बताया और कृष्ण को दंगल प्रतियोग में ले जाने की अनुमति मांगे, लेकिन नंद और यशोदा ने इस निमंत्रण को ठुकरा दिया। जब ये बात कृष्ण को बताया गया तो कृष्ण ने माता यशोदा को समझाया कि मेरी माँ तो आप ही हो, लेकिन जिस उद्देश्य से मेरा जन्म हुआ है अब वो पूरा करने का समय आ चुका है, इसीलिए मुझे जाने की आज्ञा दो माँ। तो कृष्ण के साथ साथ बलराम भी मथुरा के लिए निकल पड़े। दंगल प्रतियोगिता में कंस ने कृष्ण और बलराम को अपने बेहतरीन योद्धाओं से लड़ाया, लेकिन कृष्ण और बलराम ने सभी को धूल चटा दिया। क्रोध में आके कंस ने कृष्ण पे वार करना शुरू कर दिया।
दोनों में घमासान युद्ध हुआ। अंत में भगवान कृष्ण के हाथों कंस का अंत हुआ और ऐसे भगवान ने एक बार फिर पापियों का संहार करके धरती पर धर्म की रक्षा किया। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको ऐसी कथाएं सुनना अच्छा लगता है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट पर जय श्री कृष्ण लिखना ना भूलें। आपसे फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री कृष्ण।